हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? मैं आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं और आपकी पढ़ाई काफी अच्छे तरीके से चल रही है। प्यारे बच्चों, आज की इस क्लास में मैं आपको KINGDOM PROTISTA के आखिरी ग्रुप Protozoa के बारे में पढ़ाने वाला हूँ। Protozoa क्या होता है, कैसा होता है, इसमें लोकोमोशन कैसा होता है, इन सभी पॉइंट्स को आज के इस क्लास में हम अच्छे तरीके से जानेंगे। चलिए आज की इस क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो आपका टॉपिक क्या है, ये KINGDOM PROTISTA का टॉपिक है। KINGDOM PROTISTA यानी कि जिसको हम कहते हैं जगत PROTISTA. और जगत PROTISTA में अगर हम बात करते हैं तो ये सबसे लास्ट ग्रुप है, ग्रुप फिफ्थ है, जिसको हम कहते हैं Protozoa. ठीक है, Protozoa. चलिए समझते हैं Protozoa क्या होता है। देखो Protozoa क्या होता है, एक Animal like protist है, यानी कि अगर हम बात कर रहे हैं Protozoa जो होता है वो जानवरों के जैसा एक PROTISTA है। ठीक है, यानी कि अगर हम बात कर रहे हैं जो Protozoa है वो अपने सारे लक्षण को प्रदर्शित करता है एक जंतुओं के जैसा, जैसा एक जंतु होता है ठीक उसी प्रकार से ये अपने सारे कैरेक्टर्स को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, यानी कि अगर हम कहेंगे तो Protozoa करता क्या है भाई, पहला पॉइंट सिंपल सा ये हो जाएगा कि Protozoa रिप्रेजेंट, ठीक है, protozoa represent similarities with, represent similarity with kingdom Animalia. ठीक है, किंगडम एनिमालिया के साथ ये सिमिलरिटी को रिप्रेजेंट करता है। यानी कि हम बात कर सकते हैं सिंपल सा कि हम इसको दूसरे रूप में लिख सकते हैं, that is protozoa are the animal like protist, protozoa are the animal like protist, यानी कि Protozoa जो होता है वो Animal के जैसा एक प्रोटिस्ट है। बात समझ में आई, Animal के जैसा प्रोटिस्ट है। तो Animal के जैसा प्रोटिस्ट है तो इसका मतलब क्या हो भाई, Animal जिस तरीके से अपना भोजन करता है, जिस तरीके से अपना रिप्रोडक्शन करता है, ठीक उसी प्रकार की कैरेक्टर्स इस Protozoa के अंदर पाई जाती है। आपने सुना होगा कि Protozoa में यूग्लिना जो होता है वो कनेक्टिंग लिंक होता है between living and non living का। कैसे, सॉरी, कनेक्टिंग लिंक होता है बिटवीन प्लांट और Animal का, लिविंग नॉन लिविंग का नहीं, प्लांट और Animal का। कैसे, जो Protozoa में यूग्लिना होता है वो अपना भोजन बनाता है in the presence of sunlight, light की उपस्थिति में और एब्सेंस ऑफ लाइट में वो पैरासिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को रिप्रेजेंट करता है। यानी कि अगर हम बात कर रहे हैं सूर्य की प्रकाश हो तो वो फोटोसिंथेसिस करके अपना भोजन बना लेगा, और अगर सूर्य का प्रकाश नहीं है तो जैसे जानवर लोग अपना भोजन खाते हैं, अपने से छोटे जीवों को खाते हैं, तो उसी प्रकार से ये यूग्लिना जो होता है वो अपने छोटे से जीवों को खाना शुरू कर देता है। समझ में आया? चलिए आगे अगर हम बात करें इसके न्यूट्रिशन की, तो इसमें न्यूट्रिशन कैसा होता है भाई? ये न्यूट्रिशन होलोजोइक रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि अगर हम बात कर रहे हैं Animal लाइक न्यूट्रिशन को रिप्रेजेंट करते हैं। ये पैरासाइट भी होते हैं, यानी कि ये परजीवी भी होते हैं। दूसरी हेट्रोट्रॉपिक, मेन अगर हम एक साथ कह ले तो ये हेट्रोट्रॉपिक होते हैं, यानी कि विषमपोषी होते हैं, दूसरों से भोजन लेकर के खाने वाले होते हैं। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं। तो हमने क्या कहा कि ये क्या होते हैं न्यूट्रिशन में अगर इसकी हम बात कर रहे हैं तो ये क्या होते हैं भाई, हेटेरोट्रॉपिक होते हैं, हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन को रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें भी दो मेन टाइप है, पहला क्या है होलोजोइक, जिसको हम कहते हैं Animal लाइक, और दूसरा है पैरासाइट, यानी कि डिपेंड ऑन अदर ऑर्गेनिज्म। ठीक है, ये पैरासाइट हो गए। ठीक है, चलिए अगले पॉइंट की अगर हम बात करें इसमें बेटा, तो अगला पॉइंट क्या होगा कि इसको हम क्लासिफाई कर सकते हैं किसके बेसिस पर, इसमें मूवमेंट जो होता है, इसमें जो गति होता है ना भाई यहाँ वहां चलने की, उसके बेसिस पर इसको हम क्लासिफाई कर सकते हैं। कितने क्लास में, तो इसको हम क्लासिफाई कर सकते हैं अमीबॉइड में, फ्लैजिलेट में, सिलिएट्स में और स्पोरोजोअन्स में। ठीक है, इस तरीके से हम इसको क्लासिफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि protozoans are classify are classify in following on the basis of on the basis of movement. Movement के बेसिस पर ये क्लासिफाई किए जा सकते हैं। ठीक है, जैसे अगर हम बात करें कितने भागों में क्लासिफाई किए जा सकते हैं, तो नंबर एक पर अगर हम बात करें तो इनको हम अमीबा में, ठीक है, अमीबॉइड में क्लासिफाई कर सकते हैं। अगर अगले की अगर हम बात करें तो अगले में इन्हें हम ले जाएं तो अगले में इसको हम फ्लैजिलेट्स में कर सकते हैं। दूसरा जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, फ्लैजिलेट्स हो जाएगा। ठीक है, फ्लैजिलेट्स हो जाएगा। तीसरी अगर हम बात कर रहे हैं तो इसमें तीसरा सिलिएट्स हो जाएगा।
सभी के बारे में बताऊंगा मैं अभी, सिलिएट्स हो जाएगा। और चौथे की अगर हम बात करें तो वो हो जाएगा स्पोरोजोन्स हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, स्पोरोजोन्स हो जाएगा। चलिए हम अगर हम बात करें सेपरेट करके इन चारों के बारे में बात करते हैं या एक कॉलम बना करके बात कर रहे हैं, ये क्या होते हैं, कैसे होते हैं, तो सब कुछ आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, क्योंकि मैं इजी वे में समझाने की कोशिश करता हूं। चलिए, तो हमने क्या बताया, पहला पहला भाग हमने बताया अमीबॉइड, दूसरा हमने बताया क्या, फ्लैजिलेट, ठीक है, फ्लैजिलेट, और तीसरा हमने क्या बताया, सीलिएट्स, और चौथा हमने बताया स्पोरोजोन्स। ये चार ग्रुप है, चार भाग हैं Protozoa के। अगर हम अमीबॉइड की बात करें तो हमने अमीबॉइड क्यों कहा, कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो अमीबॉइड मूवमेंट करते हैं, ठीक है, यानी कि अपने साइटोप्लाज्म को जिस दिशा में जाना होता है उस दिशा में ये भेज देते हैं, फिर उस दिशा की सेल सरफेस बढ़ जाती है और वो आगे बढ़ जाते हैं। तो अगर हम बात कर रहे हैं तो आपने पढ़ा होगा अमीबा कक्षा छः में, चार में, तो अमीबा की संरचना कुछ इस प्रकार से होती है और ये अमीबॉइड मूवमेंट करते हैं, ठीक है। ये क्या होगी भाई, अमीबा होगी। अब इसको इस दिशा में आना तो क्या करेगा, इसके अंदर का जितना भी साइटोप्लाज्म है वो क्या करेगा, इस दिशा में भेजना शुरू करेगा। तो ये जो एरिया है वो इंक्रीज करेगी और इधर की एरिया डिक्रीज करेगी, तो ये आगे की ओर चला जाएगा। इसको अमीबॉइड मूवमेंट कहते हैं या अमीबॉइड कहते हैं। इसमें मूवमेंट होता कैसा है, तो मूवमेंट की बात कर रहे हैं, इसमें मूवमेंट क्या होता है, स्यूडोपोडिया के द्वारा होता है, ठीक है, स्यूडोपोडिया के द्वारा होता है मूवमेंट। आगे अगर हम बात कर रहे हैं ये पाया कहां जाता है, तो भाई ये पाया जाता है फ्रेश वाटर में, ठीक है, फ्रेश वाटर के अंदर पाया जाता है, स्वच्छ जल के अंदर पाया जाता है। और अगर हम बात कर रहे हैं तो ये टेरेस्ट्रियल भी हो सकता है। टेरेस्ट्रियल में होगा कहाँ पर, तो भाई टेरेस्ट्रियल में ये आपकी मिट्टी के ऊपर भी पाया जाता है। देन अगर हम बात कर रहे हैं ये मैराइंस भी होते हैं, ठीक है, fresh water, marine, marine and terrestrial mostly या मॉइस्ट वाटर, मॉइस्ट सॉइल कहते हैं, सही, मॉइस्ट सॉइल्स में ये पाए जाते हैं। देन अगर हम बात करें तो ये पैरासाइट होते हैं, ठीक है, पैरासाइट होते हैं। तो पैरासाइट में कौन हो जाएगा भैया, तो इसका एक भाई है जिसको हम एंट अमीबा के नाम से जानते हैं। तो एंट अमीबा क्या करता है, पैरासाइट होता है। और इसमें क्या होता है, सिलिका का डिपोजिशन होता है, यानी कि आउटर कवरिंग जो होती है वो सिलिका की बनी होती है। दूसरी बात अगर हम बात करें तो इसमें सेल वॉल क्या होता है, एब्सेंट होता है। तो अगर हम बात करें तो ये क्या होते हैं, पैरासाइट होते हैं, पैरासाइट होते हैं। और आउटर कवरिंग जो होती है पैरासाइट में अगर हम बात करें एंट अमोइबा, ठीक है, आउटर कवरिंग अगर हम बात कर रहे हैं, आउटर लेयर क्या होती है, सिलिका, आउटर लेयर में सिलिका पाई जाती है। और अगर हम अगले पॉइंट की बात कर रहे हैं तो भैया इसमें क्या होती है, सेल वॉल अब्सेंट होती है। सेल वॉल क्या होती है, अब्सेंट होती है। देन इधर हम आ जाते हैं फ्लैजिलेट्स बारे में आ जाते हैं। भाई फ्लैजिलेट्स का मतलब सीधा अगर हम बात कर रहे हैं तो आप फ्लैजिलेट्स में जाएंगे तो एक पाया जाता है ट्रिपैनोसोमा, ठीक है, जो काज करता है स्लीपिंग सिकनेस, अफ्रीकाई स्लीपिंग सिकनेस इसको भी कहते हैं। तो ट्रिपैनोसोमा की जो स्ट्रक्चर होती है ना, इसको इस तरीके से हम बना सकते हैं, ठीक है। ट्रिपैनोसोमा ये हो गया। और ट्रिपैनोसोमा की अगर हम बात करें तो ये क्या हो गया, फ्लैजेला हो गया, और ये पूरी क्या होगी, इसकी होल बॉडी हो गई। अब अगर हम बात करें ट्रिपैनोसोमा की तो ये क्या होता है, ये फ्रेश वाटर में रहता है और पैरासाइट होता है ऑन द ह्यूमंस, ठीक है। और ये डिजीज जो अफ्रीकाई डिजीज है, अफ्रीकाई स्लीपिंग सिकनेस है, ये most of the African person में दिखाई देता है। जो अफ्रीका के रहने वाले लोग होते हैं ना, उनमें स्लीपिंग सिकनेस ज्यादा दिखाई देता है। और ये इतना घातक होता है कि किसी भी इंसान को मौत की नींद भी सुला सकता है। कौन? ये ट्रिपैनोसोमा गैम्बियंस, ट्रिपैनोसोमा क्रूसीफेरी, इसके ढेर सारे स्पीसीज हैं, वो अलग-अलग तरीके की डिजीज उत्पन्न करते हैं सोने के लिए, ठीक है। तो हम बात करें तो ये क्या होता है भाई, ये पैरासाइट होते हैं, पैरासाइट होते हैं। देन क्या होता है, ये ये पैरासाइट होने के साथ साथ क्या है, ये फ्रेश वाटर लिविंग होते हैं। क्या होते हैं, फ्रेश वाटर लिविंग, फ्रेश वाटर लिविंग होते हैं, साफ जल में ये रहने वाले होते हैं, स्वच्छ जल में ये रहने वाले होते हैं। एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं तो ट्रिपैनोसोमा, ठीक है। एग्जाम्पल की अगर हम बात कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, ट्रिपैनो, ट्रिपैनोसोमा, ट्रिपैनोसोमा गैम्बियंस, ट्रिपैनोसोमा क्रूजी, ये सारे होते हैं। ट्रिपैनोसोमा कॉज करता है, कॉज क्या करता है, डिजीज कौन सा कॉज करता है, डिजीज कौन सा कॉज करता है भाई, तो ट्रिपैनोसोमा डिजीज कॉज करता है स्लीपिंग सिकनेस, ठीक है। आगे हम बात करें सीलिएट्स के बेसिस पर, अगर हम बात करें सीलिया की बात कर रहे हैं तो आपके पास क्या होता है, एक पैरामीशियम होता है जिसके पास ढेर सारी सीलिया पाई जाती है, पचमाभिकाएं पाई जाती है, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका पैरामीशियम हो गया, ठीक है, ये आपका छोटा सा प्यारा सा पैरामीशियम हो गया, ठीक है। अब इसके पास क्या होगी, ढेर सारी सीलिया पाई जाएगी इस तरीके से, और इसी सीलिया के बेसिस, सीलिया के सहायता से ये क्या करता है, लोकोमोशन करता है। ये सीलिया के सहायता से ही क्या करता है, गति करता है। क्या है ये भैया, ये इसका सीलिया है, ठीक है। अब ये पाया कहाँ जाता है, तो ये जो होता है भाई फ्रेश वाटर में पाया जाता है और ये कोऑर्डिनेटली मूवमेंट करता है सीलिया के द्वारा, यानी कि सीलिया के द्वारा ही इसमें क्या होता है, मूवमेंट करता है। यहाँ हम लिख सकते हैं ये क्या होता है, fresh water movement occur takes place by cilia. Example की बात कर रहे हैं पैरामीशियम, ठीक है, पैरामीशियम इसका एग्जांपल हो जाएगा। लास्ट हम बात कर रहे हैं स्पोरोजोन्स की। तो भाई देखो स्पोरोजोन्स जो होते हैं वो स्पोर बनाते हैं, ठीक है। स्पोरोजोन्स क्या होते हैं, स्पोर बनाते हैं, और जिनका जो लाइफ साइकिल होता है बहुत ही सिंपल होता है। जैसे अगर हम बात करें मलेरिया पैरासाइट प्लाज्मोडियम की बात करें, प्लाज्मोडियम क्या करता है, मलेरिया डिजीज काज करता है, और ये स्पोरोजोन्स होते हैं। तो अगर हम बात कर रहे हैं स्पोरोजोन्स में क्या हो जाएंगे, जो स्पोरोजोन्स होते हैं ना वो स्पोर बनाते हैं। लिख सकते हैं sporozoans, sporozoans make spore in their life cycle, ठीक है। अब अगर हम बात कर रहे हैं एग्जाम्पल की, हम बात कर रहे हैं एग्जाम्पल की अगर हम बात कर रहे हैं प्लाज्मोडियम कह सकते हैं, प्लाज्मोडियम इसका एग्जाम्पल हो गया। ये प्लाज्मोडियम करता क्या है, ये प्लाज्मोडियम मलेरिया काज करता है, ठीक है, मलेरिया काज करता है।
ठीक है, मलेरिया क्या होता है, कॉज्ड होता है प्लाज्मोडियम के द्वारा। तो मैं आशा करता हूं कि जितनी भी बातें हमने आज के इस क्लास में बताई है वो सारी कहानी आपको अच्छे से याद हो गई होगी और समझ में भी आई होगी। अगर क्लास अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ये वीडियो पहुंचाइए ताकि हर किसी की मदद हो सके। चलिए चलते हैं अगले क्लास की ओर मूव करेंगे और आपसे मिलेंगे अगले क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। बने रहिए हमारे साथ बायोलॉजी पढ़ने के लिए।